साथियों नमस्कार, Goonj live news में मैं शिव सिंह आप लोग का स्वागत करता हूं। साथियों, आज मैं आप लोग से कोई फिल्म के बारे में बात नहीं करने आया हूँ। कौन सी फिल्म आ रही है, क्या आ रही है, कब मूवी आएगी, कौन सी आएगी, हम्म, बल्कि कुछ स्पेशल आज बात करने आया हूँ। क्योंकि Goonj live news के जो सब्सक्राइबर हैं ना दोस्तों, वो गूंज लाइव की तरह स्पेशल है। वो फिल्मों पर स्टार हीरो हीरोइन पर तो अपनी राय रखते ही हैं, साथ के साथ सोसाइटी में क्या हो रहा है इस पर भी थोड़ा बहुत थोड़ा बहुत अपना राय रख लेते हैं। तो साथियों, आपसे सबसे पहले एक सवाल करना चाहूँगा, कुछ एक सवाल करूँगा आप लोग से आज मैं, ठीक है, सुनिएगा, हो सकेगा तो कमेंट में जवाब भी दीजिएगा। साथियों, आप लोग Manoj bajpayee को जानते हो? Manoj bajpayee Bollywood में शायद कोई हीरो है क्या? Manoj bajpayee सुना है ना? नहीं? अच्छा ठीक है, नहीं सुना शायद। ठीक है, एक नाम और लेता हूँ, आपका फेवरेट प्रभास, सुना है नाम? ओह, कल ही तो बताए थे, सही सही फेवरेट है ना। अच्छा, एस आर के, शाहरुख खान, ओह, और ज़्यादा मुस्कुराहट आ गई, प्यार मोहब्बत इमोशन बहुत कुछ और भी देते रहते हैं ना, सही बात है। हाँ हाँ, तीन तीन फिल्में आई हैं उनकी, एक नहीं दो नहीं, तीन तीन मूवी भाई, तीन मूवी। अच्छा ठीक है, और थोड़ा बात कर लेते हैं। सलमान खान भाईजान, जिनका अभी बर्थडे था, आ गए ना। अरे यार, Manoj bajpayee को कोई नहीं जानता, लेकिन बाहर के लोग जानते हैं Manoj bajpayee को। मैं तो जानता हूँ साथियों। साथियों पता है आज मैं ऐसी बातें क्यों कर रहा हूँ? आपको लगेगा कैसी बहकी बहकी बात कर रहा है, Manoj bajpayee को कौन नहीं जानता। जानता हूँ आप जानते हो, लेकिन आप लोग जान के इग्नोर करते हो, नहीं अनदेखा करते हो। जब आप लोग से पूछो ना, बात करो ना, या स्टार हो तो Manoj bajpayee जैसा एक नंबर स्टार है सर, Manoj bajpayee तो बेस्ट है। Bollywood में कोई स्टार हो ना, Manoj bajpayee जैसा हो। तो भाई साहब JOHRAM मूवी देखने क्यों नहीं गए? आठ दिसंबर से लगी है थिएटर में, क्या कर रहे हो? कहाँ बैठे हो भाई, कहाँ बैठे हो आप लोग, किधर हो? बाईस दिन हो चुके हैं फिल्म को लगे हुए, फिल्म को लगे हो दोस्तों, बाईस दिन हो चुके हैं। और बाईस दिन में फिल्म की स्थिति क्या है आप लोग जानते हो? नहीं जानते। मैं आपको आज बताऊंगा। आज आपको बताऊंगा JOHRAM मूवी के बारे में, JOHRAM मूवी के स्टार कास्ट के बारे में, थोड़ी सी स्टोरी भी बात कर लेंगे और बात करेंगे Animal movie कहाँ पहुंची और सलार मूवी कहाँ पहुंची और दो हज़ार चौबीस में Bollywood हमको क्या देने वाला है।
तो दोस्तों आज बात करते हैं JOHRAM MOVIE। JOHRAM मूवी के स्टार कास्ट के बारे में, डायरेक्टर के बारे में, कब लगी, क्या बजट है। तो शुरुआत करते हैं। सबसे पहले JOHRAM MOVIE 8 दिसंबर को थिएटर में रिलीज़ होती है और उसके पहले इंटरनेशनल फिल्म फेयर फेस्टिवल्स में डरबन, वहाँ पर इस फिल्म को अवार्ड मिलता है। और सिर्फ डरबन फिल्म फेयर फेस्टिवल नहीं, और भी अलग-अलग फिल्म फेयर फेस्टिवल में फिल्म जाती है। डरबन स्पेशल इसलिए नाम इसलिए ले रहा हूँ क्योंकि वहाँ पर फिल्म फेयर फेस्टिवल जीत जाती है JOHRAM MOVIE और Manoj bajpayee को बेस्ट एक्टर अवार्ड मिलता है। उसके बाद थिएटर में रिलीज होती है फिल्म। सोचिए, फिल्म स्टार कास्ट, फिल्म के स्टार कास्ट को अवार्ड मिलता है और ये अवार्ड एक नहीं है Manoj bajpayee का, ना जाने कितने अवार्ड हैं। लेकिन मास हीरो नहीं है। आप लोग को तो मास हीरो चाहिए, नरेंद्र मोदी जैसा, है ना दोस्तों? अरे नरेंद्र मोदी प्रधानमंत्री हैं क्या आप लोग के? ओह, बुरा तो नहीं लगा, शायद बहुत सारे लोग को बुरा लगा हो, कोई बात नहीं। आप लोग को कोई मास हीरो चाहिए प्रभास की तरह, है ना साथी, और शाहरुख खान की तरह। अच्छा, बात कर लेते हैं डायरेक्टर की। डायरेक्टर है Devasis Makija. Devasis Makija इस फिल्म के डायरेक्टर है। कोई नाम नहीं सुना होगा, हम्म, बड़ा नाम नहीं है ना, आप लोग को बड़े नाम चाहिए, मोदी जी जैसे। वो फिर से बाबूराव भैया बोल रहे हैं, फिर से मोदी जी का नाम ले लिए। पीएम है ना, क्या करेंगे, आ जाता है जुबान पर। खैर, स्टार कास्ट पे बात कर लेते हैं। स्टार कास्ट Manoj bajpayee, जैसे मैंने आपको बोला, मोहम्मद जैसीन और तनिष्ठा चटर्जी हीरोइन है जो कि इस फिल्म की, और स्मिता, smita Tandi, ये चार है स्टार कास्ट। फिल्म जो है, शायद आप लोग को हंसी आए, मात्र 15 करोड़ के बजट में बनी है। पता है साथी, फिल्म का बजट है दोस्तों, शायद आप लोग को हंसी आए, बहुत सारे लोग को, आज के समय में जहाँ 600-700 करोड़ के बजट की फिल्में बन रही हैं, 15 करोड़। जी हाँ साथियों, इस फिल्म का बजट है मात्र 15 करोड़। पता है क्यों? पता है, जानना चाहते हैं क्यों? क्योंकि आप लोग को इस तरह की आर्ट फिल्में जो समाज में, सोसाइटी में मैसेज देती हैं, वो पसंद नहीं है, अच्छी नहीं लगती आपको। मार धाड़, एक्शन, लड़ाई झगड़ा, इस तरह की फिल्में अच्छी लगती है। मुझे याद है आज भी नाइन्टीज़ में फिर भी हमारा इंडिया ठीक था। कैसी फिल्में पसंद थी पता है? हम साथ साथ हैं, और न जाने कितनी फैमिली फिल्में आती थी। उसके अलावा जो संदेश देने वाली आर्ट मूवियाँ भी आती थी, जिसका बजट उस समय में भी पंद्रह करोड़ बीस करोड़ होता था उस समय में, नाइन्टी टू थाउजेंड में। और आर्ट फिल्में जो सुपर होती हैं, जिन फिल्मों को अवार्ड बाहर मिलता है, वो फिल्में भी आज भी पंद्रह करोड़ में बनती है। और ये फालतू कचड़ा की जो मूवियाँ हैं, कचरा मूवियाँ जो फालतू की बकवास है, जो मनगढ़ंत है, वो कहानियाँ आप लोग को पसंद आती हैं जिसमें डायरेक्टर प्रोड्यूसर 200, 200, 300, 300 करोड़ की बनाते हैं। मैं Dunki movie की बात नहीं कर रहा हूँ साथियों, डंकी एक अच्छी मूवी है, मैसेज देने वाली मूवी है, ज़बरदस्त मूवी है। मैं बात कर रहा हूँ एक हफ्ते पहले रिलीज़ हुई Animal movie की। अब आप लोग में से बहुत सारे लोग बोलेंगे शायद आप भी तारीफ़ कर रहे थे Animal movie की। जी हाँ, कर रहा था, मेरा काम है, मेरे तो रोज़ काम है साहब तारीफ़ करना। मैं आता हूँ, आपको हर फिल्म के बारे में बताता हूँ, उसके डायरेक्शन को देखता हूँ, सारी चीज़ को देखता हूँ। गलती डायरेक्टर की नहीं है, प्रोड्यूसर की नहीं है, मार्केट की नहीं है, गलती आपकी है। आप लोग को Manoj bajpayee एक अच्छे हीरो लगते हैं, लेकिन आपको फिल्म उसकी देखनी बोरिंग लगती है। कहाँ जाते हैं जो Bollywood को बोलते हैं कि Bollywood में बाप बेटों का बिजनेस चलता है, फिल्म इंडस्ट्री वाले Bollywood को बर्बाद कर दिए हैं। तो ऐसी आर्ट मूवी देखने आओ ना, जो बड़े ट्रोल करने बैठे आते हो Bollywood को, ट्रोल करते हो ना, आओ। कहाँ गए वो भाजपा के नेता, आप कहाँ गए वो जो ट्रोल फिगर बनते हैं बड़े, जो बोलते हैं Bollywood को ये वो फलाना ठिकाना, हिंदू। एक हिंदू की मूवी लगी है Manoj bajpayee की, JOHRAM, बहुत जोरदार शानदार मूवी है। अब मैं आपको बताता हूँ मूवी की स्टोरी के बारे में साथियों। साथियों अगर मैं JOHRAM मूवी की बात कर लूँ, JOHRAM मूवी की कहानी अगर आपको थोड़ा सा बताऊँ तो बेसिकली JOHRAM मूवी जो है वो झारखंड में उसकी शूटिंग हुई है और झारखंड में के एक गांव में दो लोग हैं, जिस दो लोग हैं जो मूल रूप से आदिवासी हैं। उसमें Manoj bajpayee जिनका रोल अदा कर रहे हैं उस किरदार का नाम है दसरू, और उनकी पत्नी वानो वानो का रोल अदा कर रही हैं तनिष्ठा चटर्जी। तो स्टोरी कुछ ऐसी है कि दोनों ही बड़ी हंसी खुशी एक समय पर अपने गांव, झारखंड के गांव में रहते हैं और उनकी एक छोटी बच्ची भी रहती है। उस समय इनकी ज़िंदगी में सब कुछ अच्छा ही अच्छा चल रहा था, सब बढ़िया था। अचानक काम की कमी आ जाती है, जिसकी वजह से गांव को छोड़ करके उन्हें कंक्रीट का जंगल कहे जाने वाला शहर मुंबई, वहाँ शिफ्ट होना रहता है। तो वो मुंबई चले जाते हैं। मुंबई में वहाँ वह मजदूरी, दोनों पति पत्नी मजदूरी करते हैं। माफ़ करिएगा, पति जो दसरू रहता है वो मजदूरी का काम करता है वहाँ पर जा कर के। वहाँ भी सब कुछ ठीक ठाक चल ही रहा था, सब कुछ हो ही रहा था, ज़िंदगी वापस धरे पर आ ही रही थी। तो उनके जो पुराना अतीत है, विधायक फूलो, विधायक फूलो का सामना दसरू से होता है और फिर ज़िंदगी वापस बैक फ्लैश में चली जाती है। फिर वही कठिनाई, वही समस्या आनी शुरू हो जाती है। तब तक कि इनकी जो बच्ची है वो चार पाँच साल की हो गई होती है। एक दिन बड़ी खुशी के साथ में दसरू की इच्छा होती है कि मैं साड़ी अपनी पत्नी के लिए लेके जाऊं। साड़ी खरीद कर दुकान से वो जब घर पहुंचता है तो अचानक से देखता है कि उसकी पत्नी जो है पंखे से फांसी पर लटकी हुई है। यहाँ से इनकी लाइफ पूरी बदल जाती है दसरू की, और दसरू फैसला करते हैं कि इसका बदला लेने के लिए हमें नक्सलियों से मिलना होगा। नक्सली गुट में वो शामिल हो जाते हैं और फिर वो किस तरीके से वो बदला लेते हैं। एक सही रूप से देखा जाए तो इस स्टोरी के जरिए एक्चुअली में कैसे एक आम आदमी, एक आम बच्चा या एक आम आदमी, एक आम जीवन जीने वाला गरीब किस तरीके से परिस्थिति से लड़ते हुए और जो हमारे सिस्टम में लूप होल है उनसे लड़ते हुए किस तरीके से सिस्टम की वजह से कहीं ना कहीं नक्सली या आतंकवादी बन जाता है, खासतौर से नक्सली, इसको दर्शाती है ये फिल्म। आदिवासियों का भारत में क्या हाल है, भारत में छत्तीसगढ़ है, झारखंड है, जहाँ बहुत ज़्यादा आदिवासी है और यहीं पर नक्सली पनपते हैं। तो इस फिल्म के जरिए Manoj bajpayee ने बताया है। स्टार अगर इसमें बात कर ले मूवी में जो डायरेक्टर हैं Devasis Makija, शायद उनको बहुत ज़्यादा लोग नहीं जानते। Devasis Makija उनको बहुत ज़्यादा लोग नहीं जानते, लेकिन ऐसे सब्जेक्ट की मूवी ये लोग लेकर हमारे लिए आए हैं। साथियों बात कर लेते हैं कि दिसंबर महीने में कौन-कौन सी मूवियाँ आई और उसने कितना बिजनेस किया, थोड़ा सा इस पर अपन ध्यान दे देते हैं। सबसे पहले बात कर लेते हैं साथियों Animal movie की। एक दिसंबर को Animal movie रिलीज़ हुई और छप्पड़ फाड़ के बिजनेस करी। आज इकतीस दिसंबर तक एक हज़ार करोड़ टच करने के बिल्कुल करीब है Animal movie.
पूरी वही जैसे मैं आपको बताया, वायलेंस वायलेंस का हद, जिसमें मतलब किसी प्रकार की कोई स्टोरी समझ में नहीं आ रही थी, कोई स्टोरी का कोई सर पैर नहीं था, लेकिन वो फिल्म हिट हो जाती है। उसके बाद साथियों आती है आठ दिसंबर को, जिस पर मैंने आज पूरा बात किया है आपसे, JOHRAM मूवी, जिसका बजट मात्र पंद्रह करोड़ का है और वो पंद्रह करोड़ का बजट पिछले तेईस दिन से नहीं छू पाया है। आपको पता है साथियों कि अभी तक कितना उसने बिजनेस किया है मूवी ने? आठ से दस करोड़। और एकदम ट्रू बेस्ड मूवी, जैसे मैंने आपको बताया, ट्रू बेस पर है, सच्ची कहानी दिखाया गया है, जिसमें ना जाने कितने किसान। ऐसी एक मूवी और थी साथियों, चक्रव्यूह मूवी, जिसके बारे में मैं आपसे जिक्र करना चाह रहा हूँ। चक्रव्यूह मूवी एक थी, वो मूवी भी कहीं ना कहीं नक्सलियों पर बेस्ड थी और उसका हाल भी बॉक्स ऑफिस में बिल्कुल ऐसे ही हुआ। हालांकि JOHRAM मूवी को, जैसे मैंने आपको बताया, बाहर डरबन में और अलग-अलग अवार्ड फंक्शनों में वहाँ पर इनको अवार्ड मिलता है और जो हमारे जो हीरो हैं Manoj bajpayee जी, उन्हें बेस्ट एक्टर का अवार्ड मिलता है। लेकिन भारत में ऐसी फिल्में नहीं चलती, ऐसी फिल्में आप लोग को पसंद नहीं है। ठीक है, खैर आगे बात कर लेते हैं। अगली फिल्म रिलीज़ हुई है इक्कीस दिसंबर को, इसको भी मैं नहीं बोलूँगा, ये बढ़िया है, फैमिली बेस्ड फिल्म है, डंकी, एस आर के की। ये मूवी नहीं चलती है, इसके पहले की मूवी जवान ब्लॉकबस्टर होती है, लेकिन डंकी नहीं चलती है। Dunki movie में जिस हिसाब से डोंकी जो तरीका बताया गया, पंजाब के जो लोग और अलग-अलग जगह के लोग डंकी मार के किस तरीके से बाहर जाते हैं और उनकी जो परेशानी बताई गई, वो छू जाने वाली है, छू जाने वाली एक स्टोरी के रूप में है। लेकिन वैसी मूवी नहीं चलती। और जो वो मूवी है उसका बिजनेस हुआ है तीन सौ सत्रह करोड़। हालांकि फिल्म हिट है, लेकिन मैं चाहता हूं कि हज़ार करोड़ का जो क्लब है, जब Animal movie हज़ार करोड़ के क्लब में पहुंच सकती है तो डंकी क्यों नहीं पहुंच सकती। Salaar full imagination movie, no doubt director बहुत अच्छे हैं, एक्टर बहुत अच्छे हैं, प्रभास पर सवाल नहीं है, सवाल डायरेक्टर प्रोड्यूसर पर नहीं है, सवाल आज तो आप लोगों से है, आप लोगों से, आप कैसा समाज चाहते हो। उसके बाद सलार मूवी, सलार मूवी ने मात्र नौ दिन में, आज इकतीस दिसंबर तक बात कर लें तो आठ सौ नब्बे, आठ सौ नब्बे करोड़ का बिजनेस कर लिया है सलार मूवी ने।
तो साथियों, ये है, ये दिसंबर महीने में जो जो मूवियाँ रिलीज़ हुई उनका हाल मैंने आपको बताया। अब बात कर लेते हैं क्या 2024 में भी आपको वायलेंस और आपके हिसाब की, आपके मुताबिक मूवी देखने को मिलेगी? जी हाँ बिल्कुल। सबसे पहले बात कर लेते हैं 12 जनवरी को रिलीज़ होने वाली merry Christmas movie. Merry Christmas movie जो है वो एक सस्पेंस थ्रिलर मूवी है जिसमें कैटरीना कैफ मेन भूमिका में आपको नजर आएंगे और बहुत ज़बरदस्त तरह की मूवी है। मैरी क्रिसमस पे ऑलरेडी मैंने बना दिया है, उस वीडियो को आप ज़रूर देखिएगा, सस्पेंस थ्रिलर है। उसके बाद फिर फाइटर मूवी रिलीज़ होगी 24 जनवरी को। ये मूवी जो है फाइट फाइटर, इसमें आ, इसमें एक प्रकार से आर्मी के ऊपर दिखाया गया है। उसके बाद फिर जो एक बड़ी मूवी रिलीज़ होने वाली है वो है देवरा। देवरा मूवी 4 अप्रैल को रिलीज़ होगी, जिसका बहुत नाम चल रहा है अभी। शिवा उसके डायरेक्टर है और उसमें भी वायलेंस है और मनगढ़ंत कहानी है, पूरी इमेजिनेशन वाली कहानी। और वो मूवी मुझे मालूम है सुपर डुपर हिट होने वाली है, क्योंकि आपके मुताबिक है, आपके जोनल की है, जैसा आप चाहते हैं। उसके बाद फिर जो नाम चल ही रहा है लगातार, कल्कि प्रभास की, और जैसे मैंने आपको बताया कि हॉलीवुड, हॉलीवुड को फाड़ने वाला है, हॉलीवुड को हिलाने वाला है। फिल्म बहुत अच्छी है। हम लोग अगर हॉलीवुड की जैसे कुछ कर पाए तो उसकी ओर एक कदम है इस मूवी के ज़रिए। और नाग अश्विन और जो मेकर्स हैं कल्कि के, उन्होंने ये चीज़ डिक्लेयर करी है कि ये आपको अलग ही लेवल में ले जाने वाली है। लेकिन सवाल वही है, क्या इस मूवी में हिंसा का उपयोग होगा? बिल्कुल होगा, ट्रेलर से ही दिख रहा है। सवाल यही है, और इसलिए मूवी और बड़ी हो जाएगी क्योंकि इसमें वायलेंस है, और आजकल आप लोगों को वायलेंस मूवी पसंद है। क्या हम लोग सब वायलेंस हमारे अंदर आ चुका है? सवाल ये अपने आप के साथ में है, आपके। तो साथियों, मेरे से आप, मैं आपसे निवेदन करता हूँ कि आप JOHRAM मूवी जाके देखिए। JOHRAM मूवी का हाल लंच बॉक्स जैसा मत करिएगा। लंच बॉक्स 2013 में हुई, आज तक की मेरे लाइफ की बेस्ट मूवी अगर कोई पूछे तो मैं बोलता हूँ लंच बॉक्स अनुराग कश्यप की है, जिसमें मरूम इरफान खान जो अब नहीं है हमारे साथ में, बेहद प्रभावशाली एक्टर जो मेरी नज़र में सुपरस्टार है, आज भी है। उनके जैसा कोई स्टार आज मेरी नज़र में स्टार नहीं है। तो साथियों, उनकी फिल्म, अनुराग कश्यप जो अलग ही लेवल की फिल्म बनाते हैं, मूवियाँ बनाते हैं, उनकी फिल्म लंच बॉक्स टीवी में बाद में भले चलती है, लेकिन सिनेमा हॉल में वैसा वैसा जलवा नहीं बिखेर पाती, क्योंकि ये इंडिया है। तो साथियों प्लीज़ थोड़ा सा आँख खोलिए और JOHRAM मूवी देख के आइए, जो एकदम हकीकत है, जो शेड्यूल कास्ट शेड्यूल ट्राइब किसान हैं जिनके साथ अत्याचार हो रहा है, वो मजबूर है नक्सली बनने के लिए, जो एकदम सच्चाई, कड़वी सच्चाई बताती है। आप लोग से, आप लोग उस मूवी को ध्यान से देखिएगा और महसूस करिएगा क्या आसपास आपके भी यही चीज़ हो रही है। तो साथियों, आगे नेक्स्ट वीडियो में फिर मैं आऊँगा। वीडियो थोड़ा लंबा हो गया, माफ़ करिएगा, लेकिन इस वीडियो का मकसद ही ये था कि JOHRAM मूवी का MURDER ना होना पाए, क्योंकि JOHRAM मूवी का MURDER पिछले 22-23 दिन में हो चुका है और ये आपने और हमने किया है। प्लीज़ जोरम को ज़िंदा करिए, प्लीज़ दोबारा इस तरह की मूवियाँ हमारे फिल्म इंडस्ट्री में बनती रहे, वो मोटिवेट दीजिए, वो मोटिवेट करिए ऐसे डायरेक्टर प्रोड्यूसर्स को और Manoj bajpayee जैसे एक्टर्स को ये महसूस दिलाइए कि आप ऐसी फिल्म बनाइए, हम आपके साथ हैं, वरना ऐसी मूवियाँ बननी बंद हो जाएंगी और सिर्फ एनिमल जैसी मूवियाँ आपको Bollywood में नज़र आएगी। फिलहाल के लिए Goonj live news से मैं विदाई चाहूँगा साथियों। कल फिर नए वीडियो के साथ आप लोग के साथ मुताबिक होऊंगा। और आज आप लोग का टाइम लिया, माफ़ करिएगा, आज 31 दिसंबर है, आखिरी दिन है, 2023 का आखिरी साल है ये, इसलिए आज मैंने ये स्पेसिफिक वीडियो बनाया है। और जितना हो सके इस वीडियो को फैलाइए, क्योंकि हमारे लिए, आपके लिए, सबके लिए ये वीडियो ज़रूरी है। शेयर करिए, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करिए इस वीडियो को, ताकि Bollywood इंडस्ट्री वापस ज़िंदा हो सके, हिंसा के बेस पर नहीं, सच्चाई के बेस पर, सही बेस पर, सही बेस पर, सच्चाई के बेस पर हम एक सही मैसेज हमारा Bollywood जो देना चाहता है इन मूवीज़ के ज़रिए, जोरम लंच बॉक्स मूवीज़ के ज़रिए अपने यूथ को वो देने का कोशिश करेगा। प्लीज़ हाथ जोड़ के विनती है, जोरम मूवी ज़रूर देखें। फ़िलहाल के लिए रिलेटेड आपको पहले से ही मैं एडवांस में Happy New year बोल रहा हूँ। कल फिर नए साल में नए वीडियो के साथ नए तरीके से Goonj live news आप लोग के सामने हाजिर होगा। तब तक के लिए नमस्कार साथियों।